Hello everyone, welcome to my channel. I am going to discuss selection sort. With the help of selection sort, we can arrange element in ascending order. सबसे पहले हम देखेंगे क्या steps हैं elements को sort करने के लिए by using selection sort. Then उसकी अलगोज देखेंगे और उसके बाद इसका implementations and complexity के बारे में discuss करेंगे. सबसे पहले देखेंगे क्या steps हमें follow करने हैं selection sort में elements को sort करने के लिए. Selection sort में हम क्या करते हैं? जो आपका सबसे पहला element होता है. उसको हम ले लेते हैं mean. जो पहला elements है, उसकी जो index है, उसको हम mean में assign कर लेते हैं. इसके बाद हम क्या करते हैं? नेक्स्ट element यानि यहां से, पहले वाले element के साथ इसका compare करेंगे. अगर आपका पहला element यानि जो mean वाला element है, यह greater element है. और जो आपने यह वाला element लिया है, यह अगर आपका smaller है. तो mean is equal to क्या हो जाएगा? 1. Means, अब आपका mean क्या हो जाएगा? यह. क्योंकि यह value क्या है? यह element 9 से smaller है. फिर क्या करेंगे हम? आगे बढ़ेंगे, यहां पे. अब 1 का compare जिंस हम किस के साथ करेंगे? mean के साथ. तो जो आपका 1 position पर, या 1 index पर element है, वो क्या है? 3. ठीक है? तो क्या होगा आपका? जो आपका 3 less than min, यह condition क्या हो जाएगी? false हो जाएगी. तो उस case में अब minimum क्या हो जाएगा आपका? minimum हो जाएगा 2. clear? जो भी उसका index होगा. next step में जाएगे, 4 का comparisons minimum के साथ करेंगे, यानि यहां 1 है, 4 है, तो क्या है? minimum अभी क्या है? आपका 1 ही है, 4 क्या है? 1 से greater value है. इसलिए minimum आपका क्या होगा? अभी इस यही होगा. next आपका, इस element के साथ compare करेंगे, जब इस element के साथ compare करेंगे, तो यहां पे element क्या है? 1, और यहां पे क्या है? 2, तो यह value greater value है, तो minimum अभी आपका क्या होगा? same यही index होगा next आपका same in है same in का comparisons इसके साथ करेंगे तो क्या होगा? यह element आपका क्या है? smaller elements है और यह क्या है? greater elements तो इस case में minimum भी अभी आपका same यही होगा next 5 के साथ इसका compare करेंगे तो क्या होगा आपका? 5 के साथ जब compare करेंगे तो 5 आपका क्या है greater value है तो greater value है और यह क्या है आपका minimum value है यानि आपका minimum क्या होगा यह होगा इसका meaning यह है कि जब हम selection start के through element को sort करते हैं तो सबसे पहले हम पूरी list में जो सबसे minimum elements होता है उसको find करते हैं उसको find करने के बाद first element का और जो minimum elements का है आपस में क्या कर देते हैं, इनको swap कर देते हैं Means आपका क्या होगा ये, ये होगे आपका 1, 3, 9, 4, 2, 7, 5 तो ये होगे आपका first step, इस step में क्या हुआ, जो सबसे minimum elements है इस list में यानि जो सबसे पहला element है, उसको हमने minimum माना और उसके बाद उस element का इस पूरी list के element के साथ compare किया जो इसमें सबसे minimum elements हुआ, उसको उसके साथ swipe कर देंगे Again क्या करेंगे आप, अब next element को minimum लेंगे तो minimum अब आपका क्या हो जाएगा, 1, यानि 3 तो अब जो आपका minimum element 3 है, इसका comparison next element के साथ करेंगे तो यह क्या है, greater element है, या greater value है, तो क्या होगा, minimum अभी आपका first index वाला element ही होगा यानि 3, इसका comparison करेंगे minimum के साथ, तो क्या है आपका, 3 क्या है आपका, सबसे smaller element है means अभी 4 greater है किससे 3 से, next क्या करेंगे, 2 का comparison 3 के साथ करेंगे तो 2 क्या है आपका, less है, किस से 3 से, 2 किस index पे store है, 4 पे, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा minimum आपका, 4 means अभ सबसे minimum element क्या है यहाँ पे, 2, 2 है, 2 के साथ compare करेंगे किसका, 7 का, तो जब 7 के साथ compare करेंगे तो क्या होगा यह already minimum elements तो minimum is equal to क्या होगा भी, 4 होगा, यानि 4 index में 2 element है next 5 का comparison किसके साथ करेंगे, 2 के साथ, तो क्या होगा, सबसे minimum elements क्या होगा आपका, 2 तो अब आपको क्या करना है, जो next element है, उसका जो सबसे minimum element है, उसके साथ क्या करेंगे, swiping करनेंगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका, यह होगा आपका, 1, 2, 9, 4, 3, 7, and 5 तो यह हो गया आपका, second step, next element, जो आपका यह वाला element है, इन दो elements को आपने क्या किया, पहले ही consider कर लिया, as a minimum अब next element को minimum लेंगे, यानि minimum equal to हम लेंगे, 2, यानि second index का element जो 9 है, वो minimum है अब 9 का comparison हम किसके साथ करेंगे, 4 के साथ, तो क्या हो गया, 4 आपका क्या है, 4 आपका, smaller है, 9 से, तो minimum क्या हो जाएगा, 3, means third index का जो element है, यानि यह हो गया, आप क्या करेंगे, इसका comparison इसके साथ करेंगे, तो क्या हो जाएगा, देखिए यहाँ पे, less कौन सा होगा, 3, तो यानि 3 का index क्या है, 4, तो minimum equal to क्या हो जाएगा यहाँ पे, 4, अब इसके बाद हम क्या करेंगे, इसका comparison इसके साथ करेंगे, यह greater value है और इसका comparison इसके साथ करेंगे ये भी greater value है तो यानि इसको किसके साथ हम swipe करेंगे? third के साथ तो ये होगा आपका 1, 2, 3, 4, 9, 7 and 5 अब next आपका क्या element लेना है? ये वाला index third index वाले अब element को हमें किससे बाकी element से compare करना है? आप यहाँ पे देखेंगे जिस यहाँ इसके पहले सारे element और लेड़ी sort हो चुके हैं तो selection sort में क्या करना है आपको? पहले element को minimum लेना है ठीक है? और बाकी सारी list में अगर इससे minimum value आपको मिल गाती है तो उससे उसको क्या करेंगे? swipe कर देंगे same process बार-बार repeat करते जाएंगे minimum third location पे या third index पे value क्या है? 4 तो 4 का अगर हम 9 के साथ compare करेंगे तो 9 greater होगा 4 का 7 के साथ compare करेंगे तो greater होगा 4 का 5 के साथ compare करेंगे तो 5 क्या है? आपकी greater value है यानि 4 अपनी exact position पे है तो यहाँ पे कोई swiping नहीं होगी next आगे आप move कर जाएंगे minimum है तो minimum आपका 9 है 9 का compare जन 7 के साथ करेंगे तो 7 क्या है? smaller value है तो 7 किस index पे है? 5 तो minimum आपका क्या हो जाएगा यहाँ पे? जो आपका minimum है उसका compare जन इस element से करेंगे तो क्या है? minimum आपका क्या हो जाएगा? 6th position वाला element यानि 6th index वाला element आपका क्या है, minimum elements है तो इसका जो आपका पहले आपने consider किया था इन दोनों को क्या करेंगे, swipe कर देंगे तो आपका ये simple है, 1, 2, 3, 4 यहाँ पे क्या जाएगा, 5, 9, और 7 अब next element आपका यहाँ पे इसको minimum as a treat करेंगे तो minimum is called to क्या हो जाएगा आपका, 5 तो यानि 5th index वाला जो element है, वो क्या है, minimum है तो 9 का 7 के साथ compare करेंगे, तो 7 क्या है, smaller value है तो minimum क्या हो जाएगा आपका, 6 इसके बाद आपकी list खतम हो गई है तो आपको क्या करना है, और इसको, और इसको क्या करेंगे हम, swipe कर देंगे तो यह आपका हो जाएगा, 1, 2, 3, 4, 5, 7, 9 तो यह आपकी list क्या हो गई, sort हो गई, by using selection sort तो selection sort का simple process है, सबसे पहले आपको क्या करना है, पहले element को minimum लेना है इस element को next element के साथ compare करेंगे अगर next वाला element minimum है, तो minimum यह हो जाएगा फिर उसके बाद next element के साथ compare करेंगे, अगर यह minimum है, तो यह minimum हो जाएगा इसके साथ compare किया, आपने तो 4 greater value है 1 से next के साथ किया, तो 2 क्या है, greater है 1 से 7 greater है 1 से, 5 greater है 1 से उस case में आपको first element को जो minimum element है, उसके साथ हम swipe कर देंगे next step में next element को हम minimum लेंगे और उसको क्या करेंगे, आगे elements के साथ compare करते जाएंगे जो भी इन में से minimum element मिल जाएगा उसके साथ इसको swipe कर देंगे next क्या करेंगे हम, इसको minimum treat करेंगे और आगे के सारे elements में check करेंगे कि सबसे minimum element कौन सा है जैसे 3 यहाँ पे आया 9 और 3 को क्या करेंगे swipe कर देंगे 4 को यहाँ पे हमने minimum treat किया है लेकिन आगे जितने भी elements वो क्या है greater elements है तो 4 agities यहाँ पे रहेगा swiping नहीं होगी यहाँ पे अब यहाँ पे आपने 5th को 9th को minimum लिया है जब 9th को minimum लेंगे तो इधर जब आप compare करेंगे तो 5 क्या है minimum है किस से 9 से तो उस case में 5 और 9 को हम swipe कर देंगे 7 9 ठीक है 5 यहाँ पे आजाएगा 9 यहाँ पे आजाएगा अब next time हम इसको और इसके साथ compare करेंगे तो इसमें से क्या होगा 7 9 एट इज रहेगा ठीक है तो यह आपका जो है selection sort के थूँ आपकी sorting हो जाएगी by mistake यह 9 7 कर दिया था तो आप इसको सही कर लेना अब हम आगे discuss करते हैं इसकी algo के बारे में आपको पता है कि अगर आपके पास कितने elements हैं 7 elements है तो element को sort करने के लिए कितने steps आपको follow करने है n-1 steps तो हमें क्या करना है जो आप यहाँ पे minimum count कर रहे है उसको हमने इस तरीके से यहाँ पे किया है i is equal to 0 i less than n-1 i plus plus minimum is equal to i का meaning क्या है कि जो minimum element होगा वो i होगा means zero location वाला या zero index वाला element क्या होगा वो minimum होगा minimum is equal to 0 means zero index वाला जो element होगा वो minimum होगा अब हम क्या करेंगे अब हमको देगे इसको आपने minimum ले लिया अब हमको कहां से start करना है यहां से start करना है और सारे elements को scan करना है जो इसमें सबसे छोटा element होगा उसको इसके साथ swipe करना है तो अब हम एक नया loop लगाएंगे j, j को कहां से start करेंगे next element है यानि i plus 1 यानि अगर यहां पे 0 plus 1 होगा तो क्या हो जाएगा 1 यानि j कहां से start होगा इस position से i आपका क्या है यह है उस case में क्या होगा j is equal to 1 से start होगा less than n j plus plus if aj, aj means 1 a1 यानि 3 अगर 3 less than a min यानि a0 a0 में कौन से element है 9 अगर यह condition true हो गई आपकी ठीक है अगर यह condition true हो गई तो minimum क्या हो जाएगा minimum equal to हो जाएगा j, तो j क्या है आपका 1 ठीक है, 1 हो जाएगा next time आपका क्या होगा again यह loop चलेगा j equal to क्या हो जाएगा 2 जब j 2 हो जाएगा तो j aj की value कितनी है 1 और यहाँ पे minimum अब क्या हो गया minimum हो गया आपका यहाँ पे 3 क्योंकि यहाँ पे minimum equal to क्या हो गया था 1 तो अब क्या होगा 1 less than 3 इसका meaning क्या है minimum change हो गया minimum equal to हो गया 2 next time हो जाएगे तो j आपका क्या हो जाएगा 3 जब j 3 हो जाएगा उस case में क्या होगा यहाँ पे क्या value है 2 तो aj की value हो गयी 2 और a minimum की value कितनी है 1 condition false हो जाएगी तो minimum अभी आपका कितना रहेगा 2 ही रहेगा ठीक है next j आगे move करेगा ऐसे ही 4 के साथ किया हमने 2 के साथ किया next आपका j हो गया 7 तो यह हो गया 7 less than 1 तो क्या हो जाएगा minimum आपका 2 रहेगा next 5 के साथ compare करेंगे तो minimum आपका क्या रहेगा 2 जब आपका minimum 2 होगा तो temp एक नया variable लेंगे हम इस variable में a i a i क्या है आपका i is equal to 0 है 9 कहां आजाएगा temp variable में a 0 position है उसमें कौन सी value आजाएगी a minimum की value और minimum क्या है 2 यानि second index वाला जो element होगा 1 कहां आजाएगा starting में और a minimum में कौन सा element चल जाएगा temp वाला है यानि यहाँ पे आपका 9 आजाएगा 1 होगा तो minimum क्या हो जाएगा minimum is equal to 1 तो minimum यहाँ पे कौन सा है यह element third अब इस element का compare हम क्या करेंगे बाकी सारी list के साथ करेंगे जब बाकी सारी list के साथ compare करेंगे तो जो यहाँ minimum element होगा उसके साथ उसको swipe कर देंगे ठीक है तो यहाँ पे जैसे आपका क्या है i1 से start होगा तो j कितना हो जाएगा 1 plus 1 2 तो j कहाँ से start होगा यहाँ से इस element को इसके साथ compare करेंगे यह smaller value है आगे बढ़ेंगे इसके साथ करेंगे smaller value है इसके साथ करेंगे तो यह क्या हो गया तो minimum होगा तो यहाँ पर min is equal to क्या हो जाएगा min is equal to हो जाएगा 4 ठीक है then उसके बाद 7 का comparison 2 के साथ करेंगे तो greater value है 5 का करेंगे greater value है तो minimum कितना आगया आपका 4 तो again क्या करेंगे यह loop से बाहर आजाएगा क्योंकि सारे element से यहाँ खतम हो चुके होंगे तो temp में क्या आजाएगा मलब i, i क्या था 1 यह वाली 3 कहां आजाएगा temp variable में और आपका जो यह वाली position है इस position में क्या आजाना चाहिए 2 आजाना चाहिए तो यहाँ पर आगया ai में a min आगया और a min में हमने temp को assign कर दिया तो इस तरीके से आपका क्या हो जाएगा यह step हो गया next time क्या होगा i is equal to हो जाएगा 2 जब i is equal to 2 होगा तो min क्या हो जाएगा 2 ठीक है जब min 2 हो जाएगा उस case में देखिए यहाँ पर अब आपका यह हो गया i तो i अब क्या हो गया 9 ठीक है minimum is equal to 9 minimum is equal to 2 हो गया अब आपका जो j कहां से start होगा 2 plus 1 3 से start होगा यहां से start होगा यह सारे element का इसके साथ compare करेंगे 4 less than 9 4 less than 9 condition true है तो minimum क्या हो जाएगा minimum की value change हो जाएगी minimum हो जाएगा 3 next time यह run होगा तो यह कहां जाएगा 4th में अब क्या करना है हमें जो आपका 3 है यानि यह 3 less than क्या minimum minimum क्या है 4 condition क्या हो गई true हो गई ठीक है तो minimum आपका क्या हो गया 4 minimum 4 हो गया इसके बाद 7 के साथ करेंगे greater value है 5 के साथ करेंगे greater value है उस case में क्या होगा यह और यह swap हो जाएंगे तो उस case में temp is equal to ai ai क्या है आपका second वाला variable वहाँ temporary variable में assign कर देंगे और ai ai में कौन सा minimum वाला element डाल देंगे यानि 3 यहाँ पे आ गया और a min में कौन सा value डाल देंगे temp की value 9 यहाँ पे आ गया यह next आपका 4 है यानि i is equal to 3 होगा अब इसके साथ compare करेंगे तो क्या होगा सारे elements greater है तो यह 4 ही रहेगा क्योंकि उसमें swiping perform नहीं होगा next आपका 9 आएगा 9 का यहाँ करेंगे 5 के साथ 9 का कमतेया करेंगे 5 9 हो जाएगा next 7 नहेंगे 7 already smallest element है तो कोई perform नहीं होगा यहाँ पे और उसके बाद आपका 9 है तो इस तरीके से आप selection sort के help से elements को ascending order में arrange करते हैं next हम देखते हैं complexity के बारे में complexity के बारे में देखें तो सबसे पहले हमें देखना है worst case complexity second element को n-1 comparison second element को n-2 comparison n-3 comparison and so on last में 1 comparison तो इस तरीके से यह क्या होगा n-1 n-2 n-3 and so on 3, 2, 1 तो इसको हम क्या लिखेंगे n n-1 by 2 ठीक है और इसको हम क्या लिख सकते हैं big O n square तो worst case complexity क्या होगी आपकी big O n square worst case complexity का means क्या है अगर आपके सारे element क्या हो descending order में हो ठीक है descending order means 9, 8, 7, 6, 5, 4 इस type के अगर elements होगे तो क्या होगा यह सारे क्या होगे means अगर इस element को minimum लेंगे तो यहाँ पर यह minimum होगा then यह minimum होगा then यह minimum then finally यह minimum होगा तो इसका इसके साथ swipe करेंगे तो क्या होगा पहले element के लिए n-1 comparisons second के लिए n-2 comparisons ऐसे करके up to 1 तो यह क्या हो जाएगा आपका O n square हो जाएगा Best case होगा List Already Sorted हो List आपकी क्या हो? Already Sorted हो तो यह क्या हो जाएगा आपका? Best case हो जाएगा इसकी complexity के बारे में discuss करें अगर आपने इसको minimum लेगा तो क्या करना है? इसका इसके साथ compare करना है इसका इसके साथ compare करना है यह minimum ही रहेगा इसके साथ ये greater value इसके साथ greater value मेंस best case में भी आपको क्या करने है सारे comparisons तो इंस क्या होगा आपका? यहां पे भी आपका best case में भी कितना time लगेगा? n² selection sort में worst case और best case दोनों case में कितना time complexity होती है? n² अगर आपका best worst n² है तो average क्या होगा? average case ये भी आपका क्या होगा? theta n² तो ये आपकी complexity होगई किसमे? selection sort में Next है आपका implementation of selection sort यह यहाँ पर हमने variables declare कर दिये यह यहाँ से हमने कितने number of elements insert करने हैं यहाँ पर array में elements आपने insert कर लिये अब यहाँ से हम selection sort perform कर रहे हैं पहला loop i is equal to 0, i less than n minus 1, i plus plus minimum is equal to i कर दिया हमने Next आपको क्या करना है, j को कहाँ से start करना है, i plus one position से less than n, j plus plus, if aj less than a min, to min is equal to z, ठीक है और उसके बाद अगर कोई swiping होनी है, तो यहाँ पर swiping perform हो जाएगी और उसके बाद जो भी sorted array होगा, वो यहाँ पर print हो जाएगा, ठीक है तो यह आपका simple implementation of selection sort है, अगर आपको वीडियो useful लगा हो तो please like, share and subscribe to my channel, bell icon को press करना ना भूले, जिससे next video का notification मिल सके, thank you